नमस्ते किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आपका स्वागत करते हैं। चलिए, आज के वीडियो में हम आपको ये बताएँगे किस तरह से रोप का लागन करना चाहिए मल्चिंग के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से बेड डाले जाते हैं और उसमें से कौन-कौन से खाद डाले जाते हैं, उसके ऊपर फिर मल्चिंग पेपर किस तरह से डाला जाता है और उसके बाद में मल्चिंग पेपर को कैसे होल पाड़ते हैं और उसके बाद में आज के वीडियो में हम देखते हैं किस तरह से इसमें रोप की लागन करने जाते हैं। <clears throat> तो <coughs> देखिए, इस तरह से इसमें से एक थोड़ा सा होल बनाना चाहिए, इतना खोल, और इससे ज़्यादा थोड़ा सा रुंध चाहिए। उस होल में से इस रोप को लगाना चाहिए और बाद में हल्का सा हाथ से दबाना चाहिए। उसके बाद में तुरंत उसके पीछे पूरी लागन होने के बाद थोड़ी देर पानी छोड़ना बहुत ज़रूरी रहता है। ज़्यादातर से चार बजे से बाद में रोप लगाना ठीक रहता है। उसके बाद में धूप की तीव्रता बहुत कम हो जाती है, इसलिए रोप को कोई हानि नहीं होती। और अगर आप दोपहर में लगाते हैं तो धूप की वजह से रोप सूख सकते हैं। तो मेरे आपसे, मेरे आपकी राय है कि ज़्यादातर आप दोपहर के बाद ही लगाना उचित रहेगा। तो देखिए, इस तरह से बेड रहते हैं और उसमें से इस तरह से हमने रोप की बुआई की है। और ये दो होल का अंतर है एक फीट और पच्चीस सेंटीमीटर, मतलब सौ सवा फुट की लागन पे करना ज़रूरी है। हमारे यहाँ थोड़ी बारिश होने की वजह से इसमें थोड़ा सा कीचड़ जमा हो चुका है, लेकिन उसकी कोई दिक्कत नहीं होती है हमें इस प्लॉट को। ये अभी हमारा जो प्लॉट है वो दो एकड़ का है। ये प्लॉट हमने अभी सत्रह तारीख को इसकी लागन पूरी हो चुकी है, सत्रह सितंबर। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से नर्सरी से हम रोप लेते हैं, किस तरह से रोप हमको मिलता है रो नर्सरी से। ये देखिए, इस तरह से आपके बीज का रोप तैयार करके नर्सरी वाले हमको देते हैं, लगभग पचास पैसे पर रोप का चार्ज करते हैं हमें। इसका मतलब इस ट्रे में 104 रोप तैयार होते हैं और बीज पड़ता है हमको लगभग दो रुपये के आसपास। तो इसका मतलब एक रोप का खर्च आता है लगभग ढाई रुपये। हमको ये रोप तैयार करके मिल जाता है नर्सरी पर से। तो देखते हैं, ये देखिए इस तरह से ये जो रोप है हमारा, इस तरह से ये जो रोप है इसको ऐसे हल्के से उठाना तो ये पूरी तरह से इससे निकल आता है बाहर। तो उसके बाद में जो आप, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया है कि थोड़ा सा गड्ढा करके उसमें ये लगाना पड़ता है। तो देखिए ये जो इसकी मूली है, देखिए कैसे दिखती है, वाइट मूली है। तो इसको उस गड्ढे में डालने के बाद थोड़ा सा हल्का सा ऊपर से माटी डाल के थोड़ा सा दबाना चाहिए और बाद में छोड़ देना चाहिए। तो ये अपने आप वहाँ से सेट हो जाएगा और उसके बाद में ये जब तीन चार दिन में सेट होके चलना शुरू कर देगा आगे। तो देखिए ये किस तरह से दिखते हैं इसके रूप। तो ठीक है किसान भाइयों, आज के वीडियो बस इत, वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय।